स्वागत है आपका मेरे रसोई के सफर में आज हम बनाएंगे 36 कड़ का एक ट्रेडिशनल स्नैक पपची इसे बनाने के लिए कोई विशेश सामगरी की आवशक्ता नहीं होती घर में ही उपलब्ध सामगरी से आप इसे आसानी से बना सकते हैं तो चलिए शिरू करते हैं सबस हम आधा कप चावल का आठा मिलाएंगे यदि आपके पास चावल का आठा ना हो तो आप सूजी मिला सकते हैं अब हम इसमें घी का मोयन देंगे मैंने इसमें कुल डेल टेबल स्पून घी का इस्तिमाल किया है घी डालकर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और फिर मुठी में बांद कर देखेंगे यदि आप अच्छे से बंद जाता है तो यह परियाप्त होगा अब हम इसका आटा लगाएंगे थोड़ा थोड़ा करके इसमें हम पानी मिलाकर इसे गुल लेंगे हमें इसे थोड़ा कड़ा गुलना है अब हम इसकी बड़ी बड़ी लोईयां तयार करेंगे और इसे हम बेल लेंगे, बेलने के लिए इसमें किसी भी प्रकार के पर्थन या तेल लगाने के अवश्यक्ता नहीं होगी, इसे हम मोटा बेलेंगे, अब एक कटोरी या गिलास की सहयता से हम इसे काट लेंगे, अब इस शेप को हम अलग निकाल के रख लेंगे, इसे हमें टीफ फ्राइ करना है, तो तेल में गर्म करने के लिए रख दिया है, बाकी बचे हुए आटे से भी इसी प्रकार हम शेप निकाल लेंगे, और काटे की चमपच की सहाइता से यह दबालेंगे, ताकि तेल में डालते ही फूले नहीं, इसे गर्म तेल में डीफ फ्राइ नहीं करना है, जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब हम उसे लो फ्लिम में कर देंगे और तब इसे डीफ आ करेंगे इसे थोड़ा करारा होने तक हमें डीफ फ्राई करना है थोड़ी थोड़ी देर में हम इसे पलट देंगे जिससे कि यह दोनों तरफ से एक समान डीफ फ्राई हो सके इस पपची की थिकनस को आप अपनी इच्छा नुसार रख सकते हैं मैंने इसे बहुत अधिक मोटा नहीं रखा है देखें आप यह तयार है इसी प्रकार बाकी के बचे हुए पपची को भी मैं डीफ फ्राई कर लूँगी और यह मैंने बाकी के पपची को भी डीफ फ्राई करके रखा हुआ है अब हमें इसे चाशनी में डुबोना है तो चलिए चाशनी की तयारी करते हैं मैंने दो भाग शक्कर लिया है और एक भाग पानी जिस कटोरी से मैंने दो कटोरी शक्कर लिया था उसी से एक कटोरी पानी इसमें डाला है अब हम इसे मीडियम फ्लेम में गर्म करेंगे शक्कर अच्छी प्रकार से घुल जाना चाहिए अब हम इसे तब तक उबालेंगे जब तक कि इसमें एक तार की चाशनी ना बन जाए बीच बीच में हम इसे जाचते रहेंगे कि चाशनी तयार हुई है या नहीं अभी इसे थोड़ी देर और पकाने की आवश्यक्ता है अब या चाशनी तयार है एक बार मैं इसे उंग्लियों के बीच लगा कर देखूंगे अब इसकी फ्रेम को हम बंद कर देंगे और उपर से हम इसमें थोड़ा शकर डालेंगे यह ओप्शनल है ऐसा करने से पप्ची के उपर शकर के क्रिस्टल्स दिखते हैं या तो आप इसे एक एक करके चाशनी में डूब हो सकते हैं या जैसे मैंने किया वैसा भी किया जा सकता है अब अच्छी प्रकार से हम इसे मिला लेंगे और देखिए चाशनी सभी पप्ची के उपर आ गई है अब हम इसे एक प्लेट में निकाल कर अलग-अलग रखेंगे ऐसा करने से पप्ची आपस में चिपकेंगे नहीं ठंडा होने के बाद आप इसे एक साथ रख सकते हैं तो यू तयार हो गई है हमारी ये पप्ची आपको या कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताईएगा थैंक्स फ़र वाचिंग